आज से Bihar विधानमंडल का बजट सत्र शुरू हो रहा है और इस बजट सत्र के शुरू होने के साथ ही कई सवाल भी खड़े होने लगे हैं। जहां एक तरफ इस बजट सत्र को हंगामेदार बनाने की पूरी तैयारी कही जा रही है कि की गई है विपक्ष के द्वारा, तो वहीं सत्ता में बैठे नीतीश कुमार और महागठबंधन के नेताओं ने इस बजट सत्र को बेहतर ढंग से चलाने के लिए पहले ही मीटिंग की है। विधानसभा के दोनों सदनों के जो अध्यक्ष हैं, सभापति हैं, उन्होंने सभी दल के लोगों को बुला करके, सभी दल के नेताओं को बुला करके और एक बैठक की है कि विधानमंडल का ये सत्र जो है वो आराम से चल सके और चीज़ों को रखा जा सके। लेकिन इसके साथ ही आपको बता दें कि बजट सत्र शुरू होते ही नीतीश कुमार को टेंशन भी हो गई है। आखिर इस बजट सत्र को लेकर के उनके मन में क्या चल रहा है, इस बात को लेकर के अभी तक कोई बात खुलासा नहीं हुआ है। लेकिन इतना तय मान के चलिए कि हर तरह से, पूरी तरह से सुरक्षित इस सरकार में टेंशन होने का कारण भारतीय जनता पार्टी और विपक्ष है। आपको बता दें कि Bihar विधानमंडल के बजट सत्र को लेकर सरकार और प्रशासन की ओर से तैयारियां पूरी कर ली गई थी और आज से ये सत्र शुरू हो रहा है। राज्यपाल के अभिभाषण के बाद वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए नई सौगातें क्या है और क्या लोगों को दिया जाएगा, इस बजट में खुलासा होगा। जिस तरह से सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच रस्साकसी देखने को मिल रही है, उसका असर भी साफ नजर आएगा, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि इस बजट सत्र में बहुत सारी ऐसी बातें होनी है जिसको लेकर के सरकार कटघरे में खड़ी होगी। सूबे के सियासी हलचल को देखते हुए ये माना जा रहा है कि इस बजट सत्र का हंगामेदार होना तय है। खासतौर से विपक्ष ने कानून व्यवस्था समेत अलग-अलग मुद्दों पर नीतीश कुमार की सरकार को घेरने का पूरा प्लान बना रखा है। हालांकि सत्र के पहले दिन राज्यपाल का अभिभाषण होगा, उसके बाद विधानसभा और विधान परिषद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को गवर्नर संबोधित करेंगे। इसके साथ साथ आपको बता दें कि जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से फीडबैक आ रहा है और हार्डकोर कहे जाने वाले नेता गिरिराज सिंह ने स्पष्ट किया है कि नीतीश कुमार की दुर्गति होनी तय है। बजट सत्र खत्म होते ही उन्होंने कहा है कि जो सर्वे रिपोर्ट बता रहा है उसमें 28 फरवरी को वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी 23-24 का बजट पेश करेंगे और इस बजट पर बहस होगी। जैसे ही ये सत्र खत्म होगा उसके बाद नीतीश कुमार की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। वहीं आपको बता दें कि चाहे वो सम्राट चौधरी हों जो नेता प्रतिपक्ष विधान परिषद में हों या फिर विजय कुमार सिन्हा विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष हों, सभी अपनी अपनी रणनीति और योजनाओं को लेकर के अपनी तैयारियां कर चुके हैं। वहीं आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने महागठबंधन के सभी सात दलों को बुलाया है और सात दलों के विधानमंडल सदस्यों की बैठक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में होगा। आपको बता दें कि इस बैठक को 12 बजे दिन में सेंट्रल हॉल में बुलाया गया है, तो वहीं इसके ठीक बाद साढ़े तीन बजे जो भी इस मीटिंग से निकल करके आएगा भारतीय जनता पार्टी भी अपने विधायकों को बुलाया है। कहा जा रहा है कि तीन तीस से लेकर छः बजे तक विधानमंडल दल की बैठक पार्टी कार्यालय में भारतीय जनता पार्टी भी करेगी। अब देखना दिलचस्प होगा कि आज तो फॉर्मेलिटीज निभाने के बाद विधानमंडल का सत्र समाप्त कर दिया जाएगा, लेकिन कल से <clears throat> जिस तरह से हंगामेदार होने की संभावना व्यक्त की जा रही है उससे इनकार नहीं किया जा सकता है। हमारी पूरी नज़र बनी हुई है विधानसभा के और विधानमंडल के इस बजट सत्र पर। आप जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, हर अपडेट हम सबसे पहले आप तक पहुंचाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।